Hello everyone, welcome back to my channel Aspirants Udaan. So आज की जो वीडियो है ये बीएड से रिलेटेड रहेगी। सो वीडियो पर आने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। सो, बात करते हैं आज की वीडियो की। काफ़ी बच्चों के कमेंट, एक ही कमेंट आ रहा है कि बीएड की counseling कब होगी। सबसे ज़्यादा कमेंट जो देखा जा रहा है वो यही है कि बीएड की counseling. Then हमारा सेकंड कमेंट कमेंट जो है वो है कि बीएड की क्लासेस हमारे कॉलेज कब से स्टार्ट होंगे, बीएड की क्लासेस। और थर्ड है कि private college बता दीजिए कि किस डिस्ट्रिक्ट में बेस्ट कॉलेज कौन सा है, किस कॉलेज को प्रेफरेंस दें हम। तो इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम जो हमारा सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहा है वो है हमारा बीएड की counseling. देखो, कोई हमारे पास अभी ऑफिशियल कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है कि इस दिन हमारी बीएड की counseling होगी। तो अगर हम बात करेंगे बीएड की counseling, तो हमारी जैसे लिस्ट आपको पता है कि मेरिट लिस्ट थी वो तो आ गई है, counseling जो थी हमारी वो विद इन हमारे वन वीक के अंदर जो है वो हो जाती है, बट अभी तक हमारी कोई नोटिस नहीं आया है इससे। फिर भी अगर हम थोड़ी प्रिडिक्शन की बात करते हैं तो आपकी मंडे ट्यूसडे तक जो है आपकी counseling हो सकती है। अगर आपकी counseling हो जाती है तो उसके बाद आपको जो पता ही है अगला प्रोसेस कि आपको तीन दिन के अंदर आपको कॉलेज वगैरह सिलेक्ट करने होते हैं, फ़ीस वगैरह आपकी जो है सबमिट करवा के उसके बाद तीन दिन के अंदर जो आपकी अगली लिस्ट जो है वो निकालते हैं कि आपको ये कॉलेज जो है अलॉट हुआ है। कॉलेज लिस्ट आपको मिल जाएगी, उसके बाद आपको तीन दिन और दिए जाते हैं, फिर जाके आपको जो है जो कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पे एडमिशन लेनी है। अगर आप लेना चाहते हो उस कॉलेज में तभी, अगर आपको नहीं लेनी है तो आप नेक्स्ट counseling का वेट करो, नेक्स्ट counseling के लिए अप्लाई करो। ये हमारा प्रोसेस जो है, ये हमारी counseling कब तक चलती रहती है, तो हमारी counseling जो है ये एक डेढ़ मंथ जो है चलती रहती है। मतलब विद इन डेढ़ मंथ, डेढ़ मंथ आप लेके चलो कि डेढ़ मंथ तक आपकी जो है counseling ही चलेगी। और दूसरा कमेंट सबसे ज़्यादा जो देखने को मिला है वो है हमारा कि हमारी क्लासेस कब से लगी, कॉलेज कब से बीएड के स्टार्ट होंगे। तो देखो, counseling हमारी एक, एक डेढ़ मंथ चलेगी तो उसके बाद ही हमारे जो है कॉलेज जो है रेगुलरली स्टार्ट होंगे। अगर लास्ट ईयर की बात करेंगे तो लास्ट ईयर जो हमारे कॉलेज थे वो अक्टूबर से स्टार्ट हुए थे बीएड के, और कुछ कॉलेज जो थे वो सितंबर ट्वेंटी के बाद भी स्टार्ट हुए थे, पर क्लासेस जो रेगुलर हुई थी वो हमारे फिफ्थ ऑफ अक्टूबर के बाद ही हमारी क्लासेस जो है कंटिन्यू हुई थी। क्योंकि देखो, counseling के जो है एक या दो राउंड नहीं होते हैं, तीन चार राउंड हमारे चलते हैं counseling के। इफ़ हमारी सीट तब भी बचती है तो then हमारा मॉपअप ओपन राउंड जो भी वो प्रोसेस होता है उनका वो कंटिन्यू रखते हैं, और उसके बीच में हमारी क्लासेस नहीं होती है। लास्ट तक हमारी जब हमारी पूरे कॉलेज जो है फिल हो जाती है सीट्स वगैरह, उसके बाद ही हमारी कंटिन्यू क्लासेस स्टार्ट होती हैं। तो अक्टूबर मंथ से ही मैक्सिमम हमारे कॉलेज होते हैं वो स्टार्ट होंगे। अगला हमारा थर्ड है कि बीएड के जो private college है, बेस्ट कॉलेज कौन सा रहेगा। ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन रहा है कि अगर हमें गवर्नमेंट सीट नहीं मिलेगी तो हम प्राइवेट किस कॉलेज के लिए अप्लाई करें।
देखो कॉलेज सारे ही अच्छे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो। गवर्नमेंट की बात करते हैं तो उसको आपको पता ही फ़ीस का क्राइटेरिया ही होता है कि हाँ फ़ीस कम होगी और बाकी हॉस्टल फैसिलिटी वगैरह मिल जाएगी अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे हमारा कि हमारा कॉलेज जो डिस्ट्रिक्ट वाइज private college होंगे वो कौन से अच्छे होते हैं। सारे कॉलेज ये भी अच्छे होते हैं, सारे private college भी में इक्वल स्टडी होती है, सब कुछ सेम ही होता है। बट हम कुछ कॉलेज की बात करते हैं, जैसे कि हमारा कांगड़ा और जो हमारा मंडी है, इसमें काफ़ी ज़्यादा बच्चों के कमेंट थे कि कांगड़ा में अच्छा कॉलेज कौन सा है या फिर private college या फिर मंडी में अच्छा कॉलेज कौन सा है। तो ये हमारा कमेंट देखने को मिला था कि कॉमन कमेंट हमारा यहाँ पे था। अब मैं यहाँ पे लिस्ट, जैसे कि आपको पता है ये कॉलेज की हमारी लिस्ट है, जो भी हमारे private college है और गवर्नमेंट है, ये उसकी लिस्ट है, कंबाइंड लिस्ट है। तो इसमें यहाँ पे देखो ये तो हमारा जो एच पी यू के अंडर है कॉलेज। अब देखो एच पी यू के अंडर भी हमारे सिर्फ एक शिमला, देन हमारा सेकंड जो होगा बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट, हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट, और फिर उसके बाद हमारी किन्नौर, शिमला, और ये हमारी जो सिरमौर सोलन डिस्ट्रिक्ट है, ये डिस्ट्रिक्ट हमारे किसके अंडर है, एच पी यू के अंडर है। तो एच एस पी यू में बात करते हैं तो धर्मशाला जो हमारे कांगड़ा की बात करते हैं, सबसे पहले कांगड़ा की बात करते हैं तो कांगड़ा का अगर धर्मशाला की बात करते हैं, ठीक है, तो धर्मशाला में क्या होता है, धर्मशाला में ये सारे कॉलेज बेस्ट हैं, पर मेन होता है कि किस कॉलेज की सीट्स जो है सबसे ज़्यादा फिल और सबसे जल्दी हो जाती है, डिमांड एक टाइप की किसमें किस कॉलेज की सबसे ज़्यादा होती है। तो धर्मशाला की जैसे जो मेन मार्केट में कॉलेज होते हैं, देखो मेन मार्केट कॉलेज लेने का फ़ायदा यही होता है कि आपको पीजी वगैरह जो भी फैसिलिटी है वो मिल जाती है ईजीली, आपको रूम वगैरह वहाँ पे मिल जाते हैं, अलॉट हो जाए। हाँ थोड़े कॉस्टली होते हैं बट ये कि ईजीली आपको हर चीज़ की फैसिलिटी मिल जाती है, आपको कोई बस से सफ़र नहीं करना पड़ेगा या कुछ ऐसा नहीं होगा, तो वहाँ पे आपको ईजीली जो है रूम वगैरह मिल जाते हैं और बीच उसमें तो उनकी कॉल उन कॉलेज की डिमांड जो है सबसे ज़्यादा होती है। जैसे धर्मशाला की बात करते हैं तो धर्मशाला में मेन मार्केट में एक कॉलेज है, जैसे अवस्थी कॉलेज है, तो उसकी डिमांड ज़्यादा होती है क्योंकि वो बीच उस मार्केट में होता है। तो वहाँ पर कांगड़ा में उसके बाद कांगड़ा में जो है शरण कॉलेज नियर बाय होता है, तो वहाँ पे भी काफ़ी डिमांड होती है, वो भी हमारी फिल हो जाती है सीट्स वगैरह। तो अगर आपको लेनी है एडमिशन तो आप नियर बाय के कॉलेज में लो जो आपके घर के नज़दीक हो, जहाँ पे आपको लगे कि हाँ ये आपके घर के नज़दीक है और आपको ज़्यादा यहाँ पे मतलब आपको घर से अगर अप डाउन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप घर से अप डाउन नहीं कर सकते तो आप नियर बाय जो मार्केट होती है उसके नियर कॉलेज होते हैं उसमें एडमिशन लो। बाकी मंडी डिस्ट्रिक्ट के भी सारे कॉलेज अच्छे हैं, जो अभिलाषी वगैरह काफ़ी ज़्यादा सीट्स भी उन कॉलेज में होती है, तो आप टेंशन मत लो। अगर आपके मार्क्स भी कम हैं तो ऐसा मत सोचो कि आपको सीट नहीं मिलेगी, आपको सीट मिल जाएगी, ठीक है। और पहले प्रेफरेंस उसी कॉलेज को देना जो आप चाहते हो कि हाँ हमें यही कॉलेज चाहिए। अगर आपके मार्क्स 80 से कम हैं, 85 से कम है, तो आप जो है private college के लिए ही अप्लाई करना मेरे हिसाब से। बाकी आपकी मर्ज़ी, अगर आपको चांस लेना है गवर्नमेंट के लिए ट्राई करना है तो आप कर सकते हो, और बाकी अगर प्राइवेट के लिए करना है तो आप अपने नियर बाय या फिर जो आपको लगता है कि मेन मार्केट पे है और आपको ईजीली वहाँ पे कंफर्टेबली आप रह सकते हो, वहाँ पे आपको पीजी वगैरह हॉस्टल लेने की कोई दिक्कत ना हो, तो वहाँ पे भी आपको जो है होस्ट जो कॉलेज जो है आप अलॉट हो जाएंगे आपको, अगर आपके मार्क्स थोड़े ठीक है तो। और अगर बात करेंगे private college के हॉस्टल की, तो येस private college में भी हॉस्टल है। जैसे हमारा अभी मैंने कॉल किस शरण कॉलेज की बात की तो जी वहाँ पर भी हॉस्टल है, हॉस्टल, हॉस्टल फैसिलिटी भी है। तो काफ़ी कॉलेज ऐसे हैं, अब जैसे D A V Palampur girls college है, उसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है, वहाँ पे भी काफ़ी सीट्स जो है जल्दी फिल हो जाती है। तो उस कॉलेज में भी जैसे हमारा हॉस्टल है, तो ऐसे काफ़ी कॉलेज है जिनमें हॉस्टल फैसिलिटी भी है जो private college है। तो अगर आपको किसी भी और कॉलेज के बारे में पूछना हो या कुछ बात, कुछ और क्वेश्चन आपको पूछना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you guys.